Hello everyone, welcome back to our channel stitching diary. और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये ब्यूटीफुल सी ब्लाउज की बैक नेक की cutting और stitching. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने बैक नेक की सॉरी बैक पार्ट की cutting कर ली है और अब हम यहाँ अपनी नेक की जो डिज़ाइन है वो कट करेंगे। तो उसकी cutting हम यहाँ पे अस्तर पे करने वाले हैं सबसे पहले। तो यहाँ पे सबसे पहले देखिए यहाँ मेरा शोल्डर जो है वो यहाँ सेवन इंचेस का रखा हुआ है मैंने और फोर इंचेस हमने नेक की मार्किंग कर लेनी है। तो यहाँ पे हम नेक का डेप्थ देंगे यहाँ पे ढाई इंचेस का। तो ढाई इंच पे इस तरह से हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे और इस तरफ से भी हम एक और लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे हमें इस तरह से कर्व शेप दे देना है। अब आपको अपनी नेक की जितनी लंबाई रखनी है यहाँ पे मार्क कर ले। तो मैं यहाँ पे टेन इन हाफ इंचेस पे इस तरह से मार्क कर लूँगी। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक की लंबाई देखनी है तो देखिए एट इंचेस आ रहा है, एट का हाफ होता है फोर, तो फोर पे हम इस तरह से मार्क कर लेंगे। अब यहाँ से आपको जितनी गहराई देनी है उस पर मार्क कर ले। तो सॉरी मैं यहाँ पे फोर इंच पे मार्क करूँगी। तो इस तरह से फोर इंच पे एक मार्क कर ले आप। और उसके बाद हमें स्केल की हेल्प से इस तरह से हमें तिरछा लाइन यहाँ तक और इस साइड से भी हमें इस तरह से लाइन को मिला लेना है। तो इस तरह से हमारा नेक का जो मार्किंग है बहुत आसानी से हो चुका है। तो चलिए इसे हम कट कर लेंगे। तो चलिए अब हम इसे अपने मेन फैब्रिक में बैठा करके और सिलाई करेंगे पहले। तो ये मेरा जो मेन फैब्रिक है तो ये मेरा सीधा वाला साइड है। अब इसी पे हम अपने अस्तर को इस तरह से बैठा लेंगे अच्छे से। एक बार जब अच्छे से ये बैठ जाए तो आप क्या करो, पिनअप कर लो ताकि आपके जो फैब्रिक है वो हिले ना। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले इसे मैं पिनअप कर लूँगी अच्छे से। तो देखिए यहाँ पे मैंने इसे पिनअप कर लिया है। अब चलिए इस पर हम सिलाई लगाएंगे। सो, एक पैर का मार्जिन रखते हुए आप पूरे में सिलाई लगा लें। सो, इस तरह से हमें इसमें सिलाई लगा लेना है। अब जो हमारा नेक पे एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करके अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे आप बिल्कुल अस्तर के साथ में इसकी cutting कर लें।
और पूरे को नेक को इस तरह से कट कर लेने के बाद हमें पूरे में छोटी छोटी कट्स लगा लेनी होगी। सबसे पहले आप इस तरह से कोन में कट लगा लें और पूरे में इस तरह से छोटी छोटी कट लगा लें और इसे हमें सीधी साइड पे फोल्ड कर लेनी होगी। अच्छे से इस कोन को आप किसी भी नोकीली चीज़ से निकाल लें। सो देखिए यहाँ पे मैंने इसको सीधा कर लिया है। अब इस पर हम सिलाई लगाएंगे एक और। तो अच्छे से बैठा करके इसे हम एक बार और सिलाई कर लेंगे ऊपर से। यहाँ पे हमने इसे सिल लिया है। अब हमें इसमें लटकन लगानी है। तो इसमें हमने देखिए दो फैब्रिक हमने कट किया हुआ है अपने अस्तर वाले से। इसकी हमने स्क्वायर पीस है ये सिक्स इंचेस का, तो इसे हमें इस तरह से फोर फोल्ड कर लेना है। ठीक है, अच्छे से इसे बैठा करके हम फोर फोल्ड कर लेंगे। और इसके बाद अब हम इसमें मार्किंग करेंगे। तो ये मेरा थ्री इंचेस का यहाँ मिल जाएगा हमें और पूरे में हम थ्री इंचेस पे इस तरह से मार्क करेंगे तो इस तरह से कर्व शेप हमारा बन जाएगा। तो इसे अब हम कट कर लेंगे। सो, इसे कट कर लेंगे और फिर जब इसे हम खोलेंगे तो एक हमें सर्कल पीस मिल जाएगा। तो यहाँ मैंने दो अस्तर पे कट किया हुआ था, इसलिए मैंने यहाँ देखिए दो मेन फैब्रिक रखा हुआ है। अब हम ये वाला जो सर्कल है इस पे हम बैठा करके सिलाई लगाएंगे। तो सीधी साइड को अपने साइड पे रखना है आपको और इस तरह से हम अपने सर्कल को अच्छे से बैठा लेंगे और पूरे में हमें गोल पे सिलाई कर लेना है। तो चलिए इसे हम सिलते हैं। तो बिल्कुल ही आराम से आप इसमें पूरे गोलाई पे सिलाई लगा लें और पूरे गोलाई पे सिलाई लगा लेने के बाद हम क्या करेंगे, एक्स्ट्रा फैब्रिक जो होगा हमारा वो कट करके अलग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे कट करके अलग कर लेने के बाद हम पूरे में इस तरह से छोटा छोटा कट लगा लेंगे। अब हम ये जो कट हमने पूरे में लगा लेने के बाद इसे हमें इस तरह से सेंटर से फोल्ड करना है और इसे हमें दो पीस में कर लेना है। अब इस तरह से कट लगा लेने के बाद हमें इसे इस तरह से खोल लेना होगा अपने सीधी साइड पे और इस पे अच्छे से आयरन कर लेंगे हम। तो देखिए यहाँ पे मैंने इस पे आयरन कर लिया है और ये मेरा डोरी है। तो चलिए अब इसमें हम अपनी इस लटकन को लगा लेते हैं अच्छे से। तो एक पीस को हमें लेना है, इस तरह से हमें फोल्ड करेंगे और अब हम इस पर सिलाई लगाएंगे।
तो देखिए यहाँ पे पहला लटकन जो हमारा वो लग चुका है। तो चलिए अब हम इसे सीधा कर लेते हैं। सो देखिए यहाँ पे कितना अच्छा से हमारा जो लटकन है वो बन के रेडी हो गया है और यहाँ पे जो हमारा कोन निकला हुआ है उसे हम कट करके अलग कर लेंगे। तो इसी तरह से हम अपने सेकंड वाले पीस को लगा लेंगे। तो इसे आप लगभग एक से डेढ़ इंच का मार्जिन पे लगाएं। तो यहाँ एक और पीस में लगा करके इसे भी हम सिल लेंगे। सो देखिए इस तरह से हमने अपने सेकंड वाले जो लटकन है उसे भी लगा लिया है। अब बाकी दो लटकन को हम अपने सेकंड वाले डोरी पे लगाएंगे। तो चलिए इसी तरह से सेकंड लटकन को भी यहाँ पे मैंने देखिए तैयार कर लिया है। अब इसे हमें अपने ब्लाउज पे लगा लेना है। तो ये जो हमारा जो लटकन है इसे हमें इस तरह से बैठाना है और इस पर दो तीन आप सिलाई लगा लें और इसे पक्का कर लें। सो देखिए इस तरह से मैंने इसे सिल लिया है। अब दूसरी साइड को भी हम इसी तरह से तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो लटकन है वो लग के रेडी हो गया है और इस तरह से हमारा जो ब्लाउज का बैक वाला पार्ट है वो बन के तैयार हो गया है। तो होप ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप मुझे Instagram पे भी फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे वो कर सकते हैं, उसके लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन करना है इस वीडियो से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कर सकते हो। और अगली वीडियो आप क्या देखना चाहते हो आप मुझे कमेंट ज़रूर करें। So thank you.